नीतीश जी को मुक्का मारने वाले युवक के बारे में एक अहम खुलासा हुआ है। लगातार प्रशासन ये दावा कर रही थी कि वो मानसिक रोगी है, लेकिन सवाल ये उठ रहा था कि बिना किसी मेडिकल टेस्ट के प्रशासन इतनी जल्दीबाजी में उसे मानसिक रोगी क्यों बताना चाह रहा है। अब उसे पीएमसीएच में भर्ती किया गया है और भर्ती करने के बाद कई अहम खुलासे हुए हैं और अब तक ये बिल्कुल भी नहीं कहा जा सकता कि वो मानसिक रोगी है। और जो अस्पताल के डॉक्टर्स हैं, अस्पताल प्रबंधन है, वो भी मीडिया के इस सवाल के जवाब से बच रहा है कि क्या वाकई में छोटू मानसिक रोगी है। बता दें कि छोटू को बेहोशी की हालत में वहां लाया गया और उसका इलाज PMCH medicine professor doctor RD Singh की यूनिट में इलाज चल रहा है। और जब से उसे हॉस्पिटल लाया गया है उसे गुस्सा नहीं आया। वो जो तमाम जो काम होता है वो बहुत ही समान तरीके से कर रहा है, वो टाइम पे सो रहा है, टाइम पे खाना खा रहा है और अब तक उसे गुस्सा नहीं आया है और न ही मेडिसिन वार्ड में उसने किसी पर भी हमला किया है। इसके अलावा बता दें कि उसका एक्सरे हुआ है, ईसीजी टेस्ट हुआ है। इसके अलावा सबसे अहम बात यह है कि उसे मूड डिसऑर्डर और एंजाइटी की दवा दी गई है। जो भी मानसिक रोगी होता है अगर उसे इस तरह की दवाई दी जाती है तब वो गुस्सा हो जाता है या सामने वाले पर हमला करने लगता है। लेकिन छोटू ने ऐसा कुछ भी नहीं किया, जिसके आधार पर अब लगभग साफ हो चुका है कि वो मानसिक रोगी नहीं है। अगर मानसिक रोगी है भी तो उसे मेडिसिन वार्ड में क्यों भर्ती किया गया? क्योंकि अगर वो मानसिक रोगी है, प्रशासन इस बात को लेकर कंफर्म थी, तब उसे किसी मानसिक रोगी के वार्ड में भर्ती करना चाहिए था। क्योंकि अगर सामान्य स्थिति में उसे मेडिसिन वार्ड में भर्ती किया जाता है तब वह वहां किसी पर भी हमला कर सकता था। और जिस तरीके से उसे मूड डिसऑर्डर और एंजाइटी की दवाई दी गई, अगर वो मानसिक रोगी होता तब वो सामने वाले पर हमला कर देता। लेकिन अब तक उसने किसी पर हमला नहीं किया, उसने अब तक गुस्सा नहीं किया है और वो तमाम काम सामान्य तरीके से कर रहा है। लेकिन अब अस्पताल प्रबंधन इस सवाल का जवाब देने से बच रहा है कि अगर वो मानसिक रोगी है तब उसे मेडिसिन वार्ड में भर्ती क्यों किया गया? क्या डॉक्टरों को पहले से इस बात का अंदाजा था कि छोटू जो है वो मानसिक रोगी नहीं है? अगर वो मानसिक रोगी है, इस बात का शक भी था, तो उसे मानसिक रोगी वाले वार्ड में भर्ती क्यों नहीं किया गया है? तो लगातार अब सवाल प्रशासन पर उठ रहा है कि बिना किसी जांच के, जहां एक प्रक्रिया होती है उसमें कुछ फिजिशियन होते हैं, कुछ साइकेट्रिस्ट होते हैं जो दिमाग का इलाज करते हैं, उनकी जांच के बिना ही आखिर प्रशासन ने कैसे बता दिया नीतीश कुमार पर मुक्का मारने वाला शख्स जो है वो मानसिक रोगी है? क्या प्रशासन अपनी चूक को से ध्यान भटकाने के लिए उसे मानसिक रोगी बता दे रहा है? क्योंकि साफ तौर पर उस वीडियो में देखा जा सकता है जहां पर उस युवक ने नीतीश कुमार को मुक्का मारा, नीतीश कुमार जहां अपने अंगरक्षकों से घिरे थे उसी बीच में से वो पहुंचता है और बड़ी आसानी से नीतीश कुमार पर मुक्के मार देता है। ये गनीमत रही कि उस शख्स के हाथ में कोई धारदार हथियार नहीं था, नहीं तो इसमें मुख्यमंत्री की जान भी जा सकती थी। उसके बाद लगातार पुलिस प्रशासन पर यह सवाल उठ रहा था, विपक्षी पार्टियां ये सवाल उठा रही थी कि अगर प्रदेश का मुखिया ही सुरक्षित नहीं है जिनका सुरक्षा घेरा सबसे मजबूत होता है, जिनके आवास निकलने के बाहर 40 से 50 सुरक्षाकर्मी उनकी सुरक्षा में तैनात होते हैं, आखिर उस सुरक्षा किला को भेदते हुए एक आम युवा कैसे पहुंचता है और नीतीश कुमार पर मुक्के से हमला कर देता है। और इसको लेकर लगातार सवाल उठ रहा था कि जब एक मुख्यमंत्री ही बिहार में सुरक्षित नहीं है तो फिर आम आदमी की सुरक्षा की क्या गारंटी है। अब साफ तौर पे प्रशासन की मुश्किलें बढ़ेंगी, क्योंकि वो युवक जो है वो मानसिक रोगी नहीं है। अब तक के जांच में ये बात लगभग साफ हो चुकी है। हालांकि बता दें कि उनके चाचा जी ने कहा कि डेढ़ साल पहले जब उसकी पत्नी छोड़ी थी, उसके बाद एक बार उसने सुसाइड करने की कोशिश की थी। हम डेढ़ साल पहले डॉक्टर के पास ले गए थे, उसके बाद कभी भी हमें डॉक्टर के पास ले जाने की नौबत नहीं जो पड़ी। हालांकि उसके पड़ोसी, पड़ोसियों का यह कहना था कि वो कर्ज के तले दबा हुआ था और काफी लोगों से कर्ज ले रखा था और वो ये काम पैसा लेकर किया होगा। तो साफ तौर पे कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। और लेकिन अब एक बात तो लगभग साफ हो चुका है कि छोटू, जिसको लेकर लगातार प्रशासन ये दावा कर रही थी कि वो मानसिक रोगी नहीं, नीतीश कुमार ने माफी भी कर दी, काफी उनकी प्रशंसा हुई, लेकिन सवाल ये है कि जो पुलिस प्रशासन का जो बड़ा अधिकारी है, क्या उस पर कोई कार्रवाई होगी, क्योंकि ये मुख्यमंत्री के सुरक्षा से जुड़ा हुआ मामला था। तो अब लगभग साफ हो चुका है कि छोटू जो है वो मानसिक रोगी नहीं था। तो अब देखने वाली बात होगी कि जो पुलिस प्रशासन के बड़े अधिकारी हैं, किन पर गाज गिरती। कहा जा रहा है कि एसपी सहित दो तीन अधिकारी ऐसा, ऐसे हैं जिन पर गाज जो है गिर सकती है, क्योंकि मुख्यमंत्री की सुरक्षा मामले में भारी चूक हुई और इस वजह से सरकार की लगातार फजीहत हो रही है। आप देखते रहे जनता जंक्शन। जैसे ही कोई और बड़ी खबर आएगी तो हम उससे आपको इत्तला करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।